कोरोना वाइरस को देखते हुए सरकार ने परदेश के सभी स्कूल कॉलेज विश्व विध्याले बंद कर दिये हैं लेकिन करनाल का कलपना चावला मेडिकल कॉलेज अभी भी चल रहा है इस कॉलेज में 300 स्टूडेंट्स पढ़ते हैं मेडिकल प्रबंदक का कहना है कि ना लिया है कि राज्ची के स्कूल कॉलेज विश्व विध्याले बंद कर दिया हर्याना सरकार ने भी आगेश जारी किये हुए है कि स्कूल कॉलेज बंद होने चाहिए लेकिन करनाल का कलपना चावला मेडिकल कॉलेज चल रहा है मेडिकल कॉलेज में 300 बच्चे पढ़ते लेकिन इस कॉलेज को अभी तक बंद नहीं किया गया है महीं मेडिकल कॉलेज प्रबंद का कहना है कि हमारी वीडियो कफरेंसिंग के चरिये मुखे सचीव ने मीटिंग ली थी जिसके बाद यह फैस्ता लिया गया कि सभी मेडिकल कॉलेज में सीनिय स्टूडेंट्स को जो चतूर्त और पंचंग वर्ष में पढ़ रहे हैं उन्हें तैयार किया जाए ताकि अगर माहमारी करोना का प्रकूप आगे बढ़ता है तो वो स्टूडेंट्स मदद कर सके लेकिन करनाल का कलपना चावला मेडिकल कॉलेज तीन साल पहले ही खुला है ऐसे में यहां सिर्फ प्रतम दिवित्य और तृत्य वर्ष के बच्चे पढ़ते हैं ऐसे में सवाल यह उठता है कि यहां एक तरफ कॉलेज और विश्व विश्डाले सरकार ने बंद करने के आदे क्लास लग रही है क्या यह सरकार के नियमों की अवहेलना नहीं है क्या यह बच्चों की सुरक्षा के साथ खिलवाट नहीं है यह कुछ ऐसे सवाल है जो लगातार बने हुए हैं अब देखना यह होगा कि कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज खुला रहता है या फिस्टूड में ट्रेन कीजिए और ताकि यह इस समस्या को नजदीकी से देख सके इसके बारे में ट्रेन हो सके और ज़रूरत पढ़ने पर आप इन्हें ट्रेन करके उसमें इस्तेमाल भी कर सके कोई आपदा की सिच्वेशन अगर हमारी बन जाती है तो उस उस स्तिती में हमारे पास ए कि ने इस्तेमाल भी कर सके अगर जरूरत ऐसी आती है तो मैं कुछ एक दिन करेंगे उसके बाद चुटी कर दी जाएगी तो अभी कल वाइस चांसलर रोतक के साथ हमारी मीटिंग थी तो उसमें कुछ मन्थन चल रहा है कि जो जुनियर लेवल के स्टूडेंट्स हैं उनकी चुटी करके जो सीनियर स्टूडेंट्स हैं उनको हम रिटेंग कर लें और उनको ट्रेंग किया जाए तो पीजी रोतक में जरूर है दूसरे मेडिकल कॉलिजिस में जरूर है खानपूर में है मला फॉर्थ और फिफ्ट यर को आप सीनियर कहते हैं लेकिन करनाल की बात करे उसकी चल्ब करेंगे तो उसकी बात कीजी और क्यूंकि दोसों से उपर की गैधरिंग को बंद किया गया है हमारे पास जो स्टूडेंट्स के बैच इन की होती है और चोटे की पचीज टीस ऐसे ही लेटेस को पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद